How to get TikTok application on your PC or laptop Hello guys and welcome back to my YouTube channel Guys, अज़ की सुडियो में बात करते हैं कि आप TikTok application को अपने PC or laptop में कैसे इंस्टॉल करके यूज़ कर सकते हैं So guys, as you can see कि मैंने अपने PC में TikTok application इंस्टॉल किया है तो अगर आप भी TikTok application को इंस्टॉल करना चाहते हैं अपने PC or laptop में तो आपने इस वीडियो को end तक देखना है So चलो guys, इस वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं Guys, TikTok application को अपने PC or laptop में इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले आपने एक Android emulator इंस्टॉल करना है अपने PC or laptop में जिसका नाम है Nox Player यहां पर आपको स्कीन के उपर भी नज़रा रहा होगा तो आपने इस इंस्टॉल करना है अगर आपको Nox Player के बारे में नहीं पता कि आपने इसको कैसे इंस्टॉल करना है कहां से डाउनलोड करना है तो इसके उपर मैं अलरेड़ी एक वीडियो बना चुका हूँ जिसका लिंक में आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ तो सबसे पहले आपने उस वीडियो को वाच करना है और वाच कर देने के बाद आपने इसको इंस्टॉल करना है अपने PCI Laptop में और इंस्टॉल कर देने के बाद आपने simply इसको ऑपन करना है आप यहाँ पर सच के उपर क्लिक करना है आपने यहाँ पर type करना है टिक्टो कर देने के बाद आपने enter कर देना है जैसे यह आप enter करोगे आपके पास play store open हो जाएगा और यहाँ पर as you can see के TikTok application आ चुकी है तो आपने simply TikTok application को install करना है as you can see के मैं इसको already install कर चुका हूँ तो मैं इसको open करके आप लोगों को दिखा देता हूँ so guys as you can see के TikTok application बिल्कुल TIG से work कर रही है और आप इसी तरह TikTok application को अपने laptop या PC में install कर सकते है इसको run कर सकते है तो आप यहाँ पर comments भी कर सकते है like भी कर सकते है आप अपने account को login भी कर सकते है so guys this is how you can install and use TikTok application on your PC or laptop I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो please वीडियो को like कर दीजेगा और अगर चैनल पर नए आए हो तो चैनल को subscribe कर दीजेगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में एक न्यू टुटोरियल के साथ तब तक के लिए take care and goodbye बाइ